अस्सलाम आलेकुम वरहमतुल्लाहिव बरकातु अल्हम्दुल्ला हमें आप हज़रात से उम्मेदे कि आप हज़रात ने पहले पारे के दसो दस रुकु मुकमल कर लिये होंगे जो हमने आपको आगे पढ़ाये थे हमें जो पढ़ने का है वो पहले पारे का यहनी सुरे बकरा का 11 रुकु बहुत ही आजान है। जो स्टैप हम पहले फौलो करते थे उन्हीं चीजों को फौलो करते हूँ अगर हम पढ़ेंगे तो हमारे लिए पढ़ना बहुत ही आसान होगा। इंशालला कोई नई चीज आएगी तो हम आपको जरूर बताएंगे हम पढ़ते जाएंगे आपको ध्यान से सुनना और समझना है फिर उसके बाद याद करें और हुरूफ को मिलाना सिखे हरकात को कैसे पढ़ना है तश्डीत को कैसे पढ़ना है और वो हुरूफ जिनको एक अलिफ के बराबर खीच कर पढ़ा जाता है इन सारी चीजों को जानने के लिए हमने प्लेलिस्ट में मदनी काइदा डाल दिया है आप उधर से देखकर पढ़ सकते है आपको इंशालला बहुत आसानी के साथ उधर समझ में आएगा आज का सबक शुरू करते है आउदु बिल्लाहि मिन श्चैतानि र्रजीम बिस्मिल्लाहि र्रह्मानि र्रहीम सिनको डाइरेक्ट बासे मिलाना है या और अलिफ नहीं पढ़ना सिनको डाइरेक्ट बासे मिलाना है या और अलिफ नहीं पढ़ना हमने आपको इससे पहले बताया था कि जहाँ पर छोटी मद है और वहाँ पर रुकना है तो मद को नहीं खीचना तो यहाँ पर भी हमें मद कीचना नहीं है बिमा ला तह्वा अन्फुसकु मुस्तक्बरतुं फफरीकं कजबतुं फफरीकं तक्तुलून हम अक्सर बताते हैं कि जहाँ पर जजबवाली हम्जा उसको पहले वाले हर्फ से मिलाकर जड़का दे कर पढ़ेंगे यहाँ पर हम्जा जजबवाली वाव की शकल में है यहाँ पर जड़का दे कर पढ़ना है मा यूमिनून वलम्मा जाएहुम किताबुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिकु लिमा माहुम लापर रुकना नहीं है लेकिन अगर रुक गए तो पहले वाले टुकडे को मिला कर पढ़ना है मुसद्दिकु लिमा माहुम वकानू मिन कबलु यस्तफिहून अलल्दीन कफरू फलम्मा जाएहुम मा अरफू कफरू बिह फलعनतु ल्लाहि अलल्काफिरीन बिएसम श्तरव बिह अन्फुसहुम अं यक्फरू बिमा अन्जल ल्लाह बग्या अं युन्जल ल्लाह मिन फजलिह मिन फजलिह अला मन यशाओ मिन अबादिह फबाओू बगजब अला गजब लिलकाफिरीन अजाब मुहीन वइजा कील लहुम आमिनु बिमा अन्जल ल्लाहु कालू नुमिनु बिमा उन्जिल अलैना वेक्फरून बिमा वराए। वहुवा ल्हक्क मुसद्दिक लिमा माहुम उल्फलिमा तक्तलून अंभिया ल्लाह मिन कबल इन कुंतुम मुमिनीं खड़ीजे रुकने की आलत में ज़स्म बन जाएगा हम जो रुकते है रुकने की आलत में कहा पर क्या पढ़ने का अगर मालूम नहीं है तो आप जाकर प्रेलिस को चेक कर लीजिए अगर आप हमारे चैनल पर लएए है हमने वक्वा के सारे कवाईट डाल दिये के रुकते वक्ता आखरी हर्फा पर क्या पढ़ना है वाइज अखदना मीथाककुम वरफ़ञना फवककुम उत्तूर खुदू मा आतैनाकुम बिकुवतिं वस्माओ आप देख सकते हो बिक समा और यअमर दूने जगा पर जजम वाली हम्जा है पहले वाले हर्फा से मिलाकर जटका देकर पढ़ना है यहाँ पर भी जटका देकर पुदू इंकानत लकुम अद्दार अखिरत अंद ल्लाह खालिसा आगे वाली आयत में आप देख सकते हैं तीन डोट की निशानी आई और हमने बताया था जहाँ पर तीन डोट की निशानी आएगी उपर निचे नहीं देखना हमें जीम होगा जा होगा मीम होगा यह सारी चीजे में नहीं देखना सिर्फ तीन डोट देखना है आप देख सकते हैं हमारा जहाँ पेन है वहाँ पर तीन डोट की निशानी छोटी छोटी दिख रही है जहाँ पर भी ऐसी निशानी आएगी दो जगाँ पर जरूर आएगी यहाँ पर भी आप देख सकते है अब यह निशानी का मतलब क्या होता है जहाँ पर यह निशानी आएगी दोनु जगा में से एक जगा पर रुकना है यहाँ पर रुकना या यहाँ पर रुकना है हम पढ़के आपको बताते है यहाँ पर रुक गए अब आगे वाले तिन डोट वाले निशानी पर नहीं रूपना दियान से पढ़ना इदर बिमजखजिही वमा हुआ बिमजखजिही मिन अलदाब अई यू अम्मर वाल्लाह बसीर बिमा यामलून सदक ल्लाहु लाजीम अल्हम्दुल्लाह हमें उम्मेदे के आपको आज का ये सबक समझ में आ गया होगा यहां तक हमारे सोरे बकरा के 11 रुक मुकमल हो चुके अगर कोई डाउट रह गया आप हमें निचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और अगर आप हमारे चैनल पर नए तो जाकर प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिए वहाँ पर आपको सारी चीज़े मालूम पढ़ जाएगी अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए बस आज के लिए इतना ही सबक अस्सलाम अलेकुम रहमतुल्ही वबरकातों